Hello everyone, welcome back my channel education point Adda. आज हम लोग रासायनिक समीकरण पढ़ने वाले हैं। क्या होता है जब जब देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जो मैं प्रश्न आपको बताने वाला हूँ ये बोर्ड पेपर में ज़रूर से ज़रूर आएंगे, जो मैं बता रहा हूँ आपको। प्लीज़ इसको ज़रूर से ज़रूर आज ही लगा लीजिए। क्या होता है जब, आपको मैं पेपर दिखाते रहा हूँ, इसी तरह से पेपर में पूछा जाएगा। तो देखिए क्या होता है जब, छठा नंबर का का, का क्वेश्चन है। तो देखिए क्या होता है जब, पहला पहला है मेथिल क्लोराइड की अभिक्रिया के एन के सी एन से से होती है। फिर दूसरा है एथिल क्लोराइड की अभिक्रिया जली के ओ एच से होती है। फिर थर्ड नंबर पे शुष्क ईथर की उपस्थिति में ब्रोमोबेंजीन की अभिक्रिया अभिक्रिया मैग्नीशियम से होती है। एन ब्यूटिल क्लोराइड की अल्कोहलिक के ओ एच के साथ अभिक्रिया किया जाता है। और लास्ट लिखा है क्लोरोबेंजीन का जल अपघटन किया जाता है। तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बोर्ड पेपर में ज़रूर से ज़रूर आएगा। तो देखिए सबसे पहला देखिए मेथिल क्लोराइड की अभिक्रिया के एन के सी एन से होती है, यानी पोटेशियम साइनाइड से। तो देखिए मेथिल क्लोराइड की अभिक्रिया के के सी एन से होती है। तो देखिए मेथिल क्लोराइड का आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, क्या होता है C S three one C L, ये होता है मेथिल क्लोराइड, और के सी एन से आपको अभिक्रिया करनी है। कर दिया, क्या निकलेगा, के सी एल अलग हो जाता है और मेथिल साइनाइड मिल जाता है, तो C S three C N. तो ये देखिए पहला हमारा हो गया क्वेश्चन। तो देखिए किस तरह से है, मेथिल क्लोराइड की अभिक्रिया के सी एन से करेंगे तो के सी एल बाहर निकल जाता है और मेथिल साइनाइड मुझे प्राप्त हो जाएगा, या C S three C N. तो देखिए पहला क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। दूसरा देखिए क्या देखा है, एथिल क्लोराइड की अभिक्रिया जली के ओ एच से होती है। एथिल तो क्या होता है C S three C H two C L, ये होता है एथिल क्लोराइड, और जली के ओ एच से करना है तो जली के ओ एच से कर दिया तो हमें क्या बनेगा C S three bond C H two O H, यानी कि एथिल अल्कोहल मिल जाएगा और के सी एल अलग हो जाएगा। तो my dear student इसको ज़रूर से ज़रूर तैयार कीजिए। मैं फिर से बताता हूँ ये क्वेश्चन, एथिल क्लोराइड की अभिक्रिया जली के ओ एच से होती है, तो ये कल के पेपर में ज़रूर आने वाला है, मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ। तो इसको आप ज़रूर तैयार कर लीजिए। क्या है C S three C H two C L की अभिक्रिया कैसे कराएंगे, के ओ एच जली इसके, तो के और सी एल अलग हो जाते हैं, तो सी एस थ्री और C C H two O H बना देगा, यानी कि एथिल अल्कोहल बना देगा, बना दिया और के सी एल अलग हो गया। देखिए my dear student, मैं बहुत सिंपल तरीके से बता रहा हूँ, आप इसी तरह से सॉल्व करेंगे। देखिए फिर शुष्क ईथर की उपस्थिति में ब्रोमोबेंजीन की अभिक्रिया मैग्नीशियम से हो। अब देखिए शुष्क ईथर तो किसकी क्रिया नहीं है? ब्रोमोबेंजीन। ब्रोमोबेंजीन आप पहले बेंजीन बनाएंगे, ऊपर बिया लगा देंगे, ये ब्रोमोबेंजीन है। तो ब्रोमोबेंजीन कैसे होता है? बेंजीन की रिंग पर बी आर लगा देंगे आप उसके ऊपर। तो देखिए बेंजीन पर मैंने ब्रोमो लगा दिया, ये क्या हो जाएगा? बेंजीन ब्रोमोबेंजीन हो गया। क्या हो गया? ब्रोमोबेंजीन। किसके साथ करनी है? मैग्नीशियम के साथ। मैग्नीशियम किसकी उपस्थिति में करनी है? सुक्रियता यहाँ लिख देंगे। तो क्या बन जाएगा ये? एम जी बी आर, यानी कि बेंजीन के साथ एम जी बी आर बनाएगा। ये कहलाता है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक कहलाता है, यानी कि आपको पता होना चाहिए ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि ब्रोमोबेंजीन की अभिक्रिया मैग्नीशियम के साथ और ईथर की उपस्थिति में करनी है। लिखेंगे six ether M G B R लगा देंगे बेंजीन के ऊपर, ये ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है। तो इस तरह से ये तीसरा क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ। अब चौथा नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है, एन ब्यूटिल क्लोराइड को, एन ब्यूटिल क्लोराइड को अल्कोहल के ओ एच के साथ, यानी कि एन ब्यूटिल क्लोराइड को अल्कोहल के साथ मुझे रिएक्शन करनी है। तो देखिए एन ब्यूटिल क्लोराइड क्या होता है, C H three C H two bond C H two bond C H two C L, तो ये होता है एन ब्यूटिल क्लोराइड। आपको याद होना चाहिए एन ब्यूटिल क्लोराइड कैसे बन देखते हैं। तो देखिए C H three C H C H two bond C H two bond C H two C L, ये होता है एन ब्यूटिल क्लोराइड। किसकी उपस्थिति में करना है, यानी कि, कि वह जली अल्कोहल, अल्कोहलिक के ओ एच के साथ, तो क्या बन जाएगा, तो आपको दिखाते हैं C H two C H three C H two C H double one C H, तो ये बन जाएगा आपका अलग हो जाएगा। इसमें और क्या निकलेगा, के सी एल और वाटर निकल आता है, के सी एल प्लस वाटर, तो C S three C H two C H double bond C H और के सी एल अलग हो जाता है और वाटर अलग हो जाता है, तो plus K C L plus water. इस तरह से ये एन ब्यूटिल क्लोराइड को अल्कोहलिक के ओ एच के साथ अभिक्रिया होती है। फिर लास्ट देखिए हमारा जो क्वेश्चन है, क्लोरोबेंजीन का जल अपघटन किया जाता है, यानी कि क्लोरोबेंजीन का जल अपघटन बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए क्लोरोबेंजीन, तो आपको बेंजीन के ऊपर सी एल लगाना है, ये क्लोरोबेंजीन हो जाता है और का जल अपघटन, तो देखिए जल अपघटन सी एच टू के साथ किया तो बन जाएगा फिनॉल, यानी कि बेंजीन के ऊपर ओ एच लगा देंगे, ये फिनॉल होता है। बेंजीन के ऊपर आप ओ एच लगा देंगे वो फिनॉल हो जाएगा और एच सी एल बाहर निकल आएगा। तो इस तरह से ये क्लोरोबेंजीन की जल अपघटन क्रिया हो जाएगी। I hope आपको समझ में आया हो, तो इसको ज़रूर से ज़रूर रट डालिए, आज ही पढ़ डालिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है my dear student, इसको तैयार कर लीजिएगा। Thank you so much, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए।
Hello everyone, welcome back my channel education point Adda. आज हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट रासायनिक अभिक्रिया बताने वाले हैं। कौन सी आपके पेपर पूछा जाता है, इसका टिप्पणीकरण भी पूछा जाता है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, पहली है रायमन टीमन अभिक्रिया, फिर आपकी है विलियमसन अभिक्रिया, फिर आपकी है कोल्बे अभिक्रिया, यानी कि फिर कोल्बे अभिक्रिया। यानी कि तीन रिएक्शन मैं ऐसे ही बताऊंगा जो कल के पेपर में आएगी आएगी, तो इनको अभी याद कर लीजिए, आज ही का समय है और इसको याद कर लीजिए। मैं आपको पेपर भी दिखा देता हूँ, इस तरह से पूछता है। निम्नलिखित को उदाहरण सहित समझाइए। तो कोल्बे अभिक्रिया, रायमन टीमन अभिक्रिया, विलियमसन ईथर संश्लेषण अभिक्रिया। तो इस तरह से ये आपका बोर्ड पेपर में पूछेगा, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसी तरह आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियो बनाता हूँ। तो देखिए, सबसे पहला आपका है, मैं आपको ये तीन रिएक्शन अभी आपको बताने वाला हूँ और ये पाँच नंबर बिल्कुल पक्के होंगे जाएंगे आपके कल। तो देखिए, सबसे पहला रायमन टीमन अभिक्रिया। तो देखिए, रायमन टीमन अभिक्रिया मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसको अभी तैयार कर लीजिए। जब फिनॉल की क्रिया जली के ओ एच की उपस्थिति में क्लोरोफॉर्म से कराई जाती है, <clears throat> sorry, जब फिनॉल की क्रिया जली के ओ एच की उपस्थिति में क्लोरोफॉर्म से कराई जाती है तो सैलिसिलिक एल्डिहाइड प्राप्त होता है। तो आपको क्या होगा, जब फिनॉल की क्रिया जली के ओ एच की उपस्थिति में क्लोरोफॉर्म से कराई जाती है तो सैलिसिलिक एस्टल्डिहाइड हमें प्राप्त होता है। इस अभिक्रिया को रायमन टीमन अभिक्रिया कहते हैं, यानी कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको जरूर से तैयार कर लीजिएगा। देखिए फिनॉल की क्रिया, देखिए फिनॉल को हम लोग कैसे लिखते हैं, C two H five O H. तो जो C two H five O H है ये है आपका फिनॉल। अब इसके साथ किसके साथ करें, क्लोरोफॉर्म, तो C H C L three ये क्लोरोफॉर्म है की उपस्थिति में कराई जाती है, यानी कि थ्री एन ए ओ एच, तो के ओ एच के साथ अभिक्रिया कराएगी। तो इस तरह से ये K N A O H three moles लिया गया। अब देखिए क्या मिलता है मुझे, फिनॉल। फिनॉल जैसे फिनॉल है तो फिनॉल के साथ क्या लिया जाएगा, ये देखिए बेंजीन के ऊपर ओ एच लगा देंगे, ऑर्थो पोजीशन पर सी एच ओ एच का होल ट्वाइस लगा देंगे और प्लस आप क्या दे देंगे, three N A C L, three N A C L. अब इसकी रिएक्शन आगे है, थ्री एन ए के साथ क्या प्राप्त हुआ है, टू एच टू ओ प्राप्त हुआ है। तो देखिए इसके आगे लिखा हुआ two H two O plus hydrogen हुआ, तो आपको ये आपका बन जाएगा बेंजीन के साथ ओ एच और सी एच ओ, इसको कहते हैं ओ सैलिसिलिक एल्डिहाइड, यानी कि ये रायमन टीमन विक्रिया आपकी पूरी हुई। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसको ज़रूर शेयर कर लीजिएगा। मैं फिर से आपको रिएक्शन बता देता हूँ, आप स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिएगा।
तो देखिए C H C six H five O H ये फिनॉल है, क्लोरोफॉर्म की उपस्थिति में कराए गए N O H three N O H यानी कि C H C L three हमें मिला फिनॉल के साथ सी एच ओ एच का whole twice plus three N C L plus two H two O two two H two O और हाइड्रोजन आयन निकला हुआ निकला तो क्या प्राप्त हुआ फिनॉल के साथ हमें सी ओ एच, ये होता है सैलिसिलिक एल्डिहाइड। तो ये इस तरह से ये राइमन टीमन अभिक्रिया आपकी पूर्ण हुई। अब देखिए विलियमसन अभिक्रिया, विलियमसन अभिक्रिया मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसको जरूर से जरूर तैयार करेंगे। My dear student, इसको जरूर से जरूर तैयार कर लीजिएगा विलियमसन अभिक्रिया। देखिए किसी धातु एल्को ऑक्साइड, एल्को ऑक्साइड के साथ को जब किसी एल्केन हैलाइड के साथ गर्म करते हैं तो ईथर प्राप्त होता है। तो इस प्रकार की अभिक्रिया विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया कहलाती है। तो कुछ नहीं करना है आपको, किसी धातु एल्कोऑक्साइड को जब किसी एल्किल हैलाइड के साथ गर्म करते हैं हम्म, तो ईथर प्राप्त होता है, ये लिख दीजिएगा। इस अभिक्रिया को विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया कहते हैं। उदाहरण, सोडियम एथॉक्साइड को एथिल आयोडाइड के साथ गर्म करने पर डाई एथिल ईथर बनता है। तो यानी कि विलियमसन अभिक्रिया में डाई एथिल, डाई एथिल ईथर बनता है। इस my dear student इसको तैयार कर लीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए मैं इसकी रिएक्शन करके दिखा रहा हूँ। देखिए C two H five O H, C two H, C two H five O N A, तो ये क्या होता है, सोडियम एनॉक्साइड होता है। फिर एथिल आयोडाइड के साथ हमें रिएक्शन करनी है, यानी कि C two H five I. आप रिएक्शन को तभी याद कर पाएंगे जब आपको अच्छे से पता होगा एथिल आयोडाइड क्या चीज़ है, कैसे लिखते हैं सूत्र उसका। फिर गर्म करते हैं तो डाई एथिल ईथर बनता है, C two H five O, C two H five O. तो ये डाई एथिल ईथर है और N A I sodium iodide अलग हो गया। तो इस तरह से ये आपका विलियमसन अभिक्रिया कंप्लीट हुई। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत कल तो ये आने वाला है। ठीक, आपकी बची दूसरी कोल्बे अभिक्रिया। तो देखिए कोल्बे अभिक्रिया मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कोल्बे अभिक्रिया। तो देखिए फिनॉल को सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रिया करने से बना फिनॉक्साइड आयन फिनॉल की अपेक्षा इलेक्ट्रॉन रागी एरोमेटिक प्रस्थापन अभिक्रिया के प्रति अधिक क्रियाशील होता है। तो देखिए इसको आपको लिखना पड़ेगा, तो आप याद कर सकते हैं, बहुत अच्छे से मैंने लिखा है, तो आप इसको ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
अतः यह C two C O two जैसे दुर्बल इलेक्ट्रॉन रागी के साथ इलेक्ट्रॉन रागी प्रस्थापन अभिक्रिया करता है। इसे आयोडो ऑर्थो, इसे ऑर्थो हाइड्रोक्साइड बेंजोइक अम्ल मुख्य उत्पाद के रूप में प्राप्त होता है। तो देखिए इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। मैं आपको रासायनिक अभिक्रिया करके दिखाऊंगा अभी। फिनॉल को सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अधिक अपकर्मन करने से फिनॉक्साइड आयन फिनॉल की अपेक्षा इलेक्ट्रॉन रागी एरोमेटिक प्रस्थापन अभिक्रिया के प्रति अधिक क्रियाशील होता है। अतः यह C two C H two जैसे दुर्बल इलेक्ट्रॉन रागी के साथ इलेक्ट्रॉन रागी प्रस्थापन अभिक्रिया करता है। इसे आर्थो हाइड्रोक्साइड बेंजोइक अम्ल मुख्य रूप से उत्पाद रूप में प्राप्त होता है। अब देखिए इसको कैसे करना है रासायनिक अभिक्रिया। देखिए सबसे पहले फिनॉल आप ले लीजिए, फिनॉल बना लिया, ठीक, बेंजीन रिंग पर ओ एच लगा देंगे, फिनॉल हो जाता है। तो एन ए ओ एच के साथ क्रिया कर दी तो क्या बनेगा, सोडियम फिनेट बनेगा। तो सोडियम देखिए फिनॉल बेंजीन के साथ ओ एन ए लगा दीजिएगा, ठीक, ओ एन ए, तो ये सोडियम फिनॉक्साइड हो जाएगा। फिर कार्बन डाइऑक्साइड उपस्थिति में हाइड्रोजन आयन, तो ये क्या बन जाएगा, ऑर्थो पोजीशन पर, देखिए ऑर्थो पोजीशन पर, ठीक, ओ एच लगा तो फिनॉल है और ऑर्थो पोजीशन पर C O C double O H, तो क्या हो जाएगा, टू डाई हाइड्रोक्साइड बेंजोइक अम्ल, तो इसको कहते हैं सैलिसिलिक एसिड भी कहते हैं। तो इस तरह से ये आपका तीनों टॉपिक अभिक्रिया कंप्लीट हुई। I hope आपको समझ में आया होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको आज ही तैयार कर लीजिए, कल के पेपर में जरूर आने वाला है। Thank you so much, बने रहिए हमारे चैनल Education point Adda के साथ। Hello everyone, welcome back my channel Education point Adda. आज हम आपको ऐसे तीन क्वेश्चन बताने वाले हैं केमिस्ट्री में class 12th वालों के लिए, जो हर साल किसी न किसी सेट में ज़रूर आते हैं। तो आप इन तीन क्वेश्चन को आप पढ़ के ज़रूर जाएंगे, इस बार की गारंटी है किसी एक ना एक सेट में ये क्वेश्चन ज़रूर आते हैं, यानी कि आपको ये ज़रूर पूछा जाता है। देखिए मोनोसैकेराइड क्या होते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दो नंबर का प्रश्न है, आपको क्या लिखना है। वे कार्बोहाइड्रेट जो छोटे अणु में जल अपघटित नहीं हो सकते मोनोसैकेराइड कहलाते हैं। देखिए मोनोसैकेराइड बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वे कार्बोहाइड्रेट जो छोटे अणुओं में जल अपघटित नहीं कर सकते मोनोसैकेराइड कहलाते हैं। फिर नया दूसरा क्वेश्चन है आपका, कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं। देखिए कार्बोहाइड्रेट भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो बहुत ही बार आता है और अधिकतर सेटों में ये जरूर पूछा जाता है। देखिए कार्बोहाइड्रेट ध्रुवण ध्रुवण पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटोन होते हैं। तो देखिए कार्बोहाइड्रेट ध्रुवण ध्रुवण पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटोन होते हैं। वे पदार्थ या वे पदार्थ होते हैं जो जल अपघटित होकर मोनोसैकेराइड के कई अणु देते हैं। देखिए मोनोसैकेराइड से ही ये रिलेटेड होते हैं, ठीक है। तो आपको कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं? कार्बोहाइड्रेट ध्रुवण, ध्रुवण पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटोन होते हैं। वे पदार्थ या वे पदार्थ होते हैं जो जल अपघटित होकर मोनोसैकेराइड के कई गुण देते हैं। ये इस तरह से ये प्रश्न आपको दो नंबर दिला देगा। फिर आपका है न्यूक्लिक एसिड। देखिए न्यूक्लिक एसिड क्या होते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ही बार पूछा गया है। न्यूक्लिक एसिड क्या होते हैं? देखिए न्यूक्लिक एसिड वे बहुत ही न्यूक्लिक एसिड वे जल न्यूक्लिक एसिड वे जैव अणु होते हैं जो सभी जीवित कोशिका के नाभिकों में न्यूक्लिक प्रोटीन तथा क्रोमोसोम के रूप में पाए जाते हैं। न्यूक्लिक अम्ल मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आरएनए और होता है डीएनए। डीएनए का पूरा नाम होता है डी ऑक्सी राइबोस न्यूक्लिक एसिड और आरएनए का नाम होता है राइबोस न्यूक्लिक अम्ल। यानी कि बहुत ही ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है न्यूक्लिक एसिड। आपको मैं फिर से बता देता हूँ, न्यूक्लिक अम्ल वे जैव अणु होते हैं जो सभी जीवित कोशिकाओं के नाभिक में न्यूक्लिक प्रोटीन तथा क्रोमोसोम के रूप में पाए जाते हैं। न्यूक्लिक अम्ल दो प्रकार के होते हैं, डीएनए और आरएनए। डीएनए का फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं, डी ऑक्सी राइबोस न्यूक्लिक अम्ल और राइबोस न्यूक्लिक अम्ल। तो इस तरह से ये तीन क्वेश्चन मैं आपको बताएं जो आपको तैयार कर लेने। आप स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लीजिए। देखिए मोनोसैकेराइड क्या होते हैं, वे कार्बोहाइड्रेट जो छोटे अणु <clears throat> में जल अपघटित नहीं हो सकते, मोनोसैकेराइड कहलाते हैं। दो नंबर आपके बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। फिर कार्बोहाइड्रेट यानी कि कार्बोहाइड्रेट ध्रुवण ध्रुव पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड तथा कीटोन होते हैं, हम्म, या वे पदार्थ होते हैं जो जल अपघटित होकर मोनोसैकेराइड के कई अणु देते हैं। अब देखिए लास्ट, देखिए न्यूक्लिक एसिड मैंने बताया था, न्यूक्लिक एसिड वे जैव अणु होते हैं जो सभी जीवित कोशिकाओं के नाभिक में न्यूक्लिक प्रोटीन तथा क्रोमोसोम के रूप में पाए जाते हैं। न्यूक्लिक अम्ल मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक होता है डीएनए और होता है आरएनए। इस तरह से ये आपके तीन क्वेश्चन जरूर से जरूर तय कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you so much.